Planet Bollywood.
Sonam Kapoor, Harshvardhan Kapoor और anil kapoor, ये कपूर क्लैन बन गया है bollywood का सबसे मोटर माउथ परिवार। Sonam ने तो एक स्टेटमेंट में ये तक कह दिया, I let my motor mouth get the better of me. जहां पहले सिर्फ sonam kapoor ही अपने फियर्स एटीट्यूड और बोल्ड स्टेटमेंट से न्यूज क्रिएट करती थी, वहीं अब हर्षवर्धन, anil kapoor और यहां तक कि रिया भी ऐसे कमेंट्स दे रहे हैं जो बन जाते हैं टॉक ऑफ the town. आज हम आपको बताते हैं इस कपूर क्लैन के मोटर माउथ होने का प्रूफ। इन्होंने दूसरे स्टार्स को टारगेट तो किया है, साथ ही खुद की फैमिली को भी अपने वर्ड्स की तलवार से नहीं बख्शा। हर्षवर्धन ने खुद की ही बहन को बता दिया हिपोक्रेट। Sonam ने स्टेटमेंट दिया था कि वो इंडस्ट्री में डेट करना सही नहीं मानती। इनफैक्ट उन्होंने कहा, मेरी स्टार्स के साथ केमिस्ट्री अच्छी है, but I never had sex with my co stars. और हर्षवर्धन ने इस पर कहा,
Sonam herself has said a lot of times that she would not want to date an actor from this industry.
I mean, I feel that's a little hypocritical.
No, I just feel.
Recently Pak actors को बैन करने की कंट्रोवर्सी के बाद जहां हर स्टार खुद को इस इशू से दूर कर रहा है, वहां जब हर्षवर्धन को पूछा गया कि अगर 50 शेड्स ऑफ ग्रे का इंडियन वर्जन बनेगा तो एक्टर कौन होना चाहिए, एंड he said Fawad. फिर कुछ दिनों पहले हर्षवर्धन ने ये भी कहा कि वो इंडस्ट्री में से दीपिका और प्रियंका को डेट करना चाहते हैं। वेल, यहाँ तक तो फिर भी ठीक था। Sonam का इस पर एपिक रिस्पॉन्स सुनिए। She said, Harshvardhan का तो लड़कियों के मामले में टेस्ट बहुत ही खराब है। हर्षवर्धन ने कुछ दिनों पहले ये भी कहा कि he is dying to do nudity on screen and he would love to do so. Sonam Kapoor के स्टेटमेंट्स को तो अगर हम काउंट करना शुरू करेंगे तो कल सुबह हो जाएगी। Sonam को जब एक कॉस्मेटिक ब्रांड का एम्बेसडर बनाया गया तो उन्होंने जोश में आकर ऐश्वर्या को आंटी तक कह दिया। कभी वो दीपिका को टारगेट करती हुई बोलती हैं, Deepika doesn't have her own style, she is not a clothes horse, but she has upped her style now thanks to Anaita Shroff Adajania. Sonam से कटरीना की सक्सेस का रीजन जब पूछा गया तो उन्होंने कहा, कटरीना में सर्टन लेवल का कमिटमेंट है और सर्टन लेवल ऑफ शेमलेसनेस। मतलब Sonam ने खुद को मोटा माउथ प्रूव करने में नहीं छोड़ी है कोई भी कमी। anil kapoor भी अपने शो 24 के लिए हो गए थे बहुत आउटस्पोकन। उन्होंने कहा कि उनका शो टाइम के बहुत अहेड है और इंडियन टेलीविजन पर आज तक कभी ऐसा शो ना ही बना और ना बन पाएगा।
Sonam ने यह भी रिवील किया कि जब हर्ष किसी लड़की को डेट कर रहे होते हैं तो रिया और वो खुद हर्ष को मैसेज करते हैं और उसमें लिखते हैं, She's sweet but tacky. Not bad, but you can do better. We hope you're using protection. Why do you have such bad taste in women? Well, ये सब देखिए आप भी समझ गए होंगे कि जहां अब तक सिर्फ अनिल और Sonam कपूर ही कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट्स देकर हेडलाइंस ग्रैब करते थे, अब हर्षवर्धन भी शुरू हो गए हैं on the same line. Bureau report, Zoom, Mumbai.